I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in.
नमस्कार दोस्तों and welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब बढ़िया होंगे। तो आज हम CBSE क्लास जो हमारी ट्वेल्थ है उसका हमारा फिफ्थ चैप्टर है continuity and differentiability. Exercise 5.1 solve करेंगे। क्वेश्चन नंबर 30 से सॉल्व करेंगे और क्वेश्चन नंबर 34 तक सॉल्व करेंगे। मतलब ये हमारी लास्ट वीडियो होगी Exercise 5.1 की। इसके बाद हमारी जो हमारी फर्स्ट एक्सरसाइज है चैप्टर नंबर 5 की वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगी। तो इस जो हमारी एक्सरसाइज थी इसकी मदद से आपको Continuity काफ़ी अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो सबसे मेन जो टॉपिक था इस एक्सरसाइज के अंदर वो हमारा Continuity ही था, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 29 तक हम ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 30 देखते हैं। Find the values of a and b such that the function defined by this fx is continuous function. आपको बोला है कि आपको ये जो गिवन फंक्शन है ये आपको कंटिन्यूअस फंक्शन प्रोवाइडेड है। यहाँ पे आपको a और b की वैल्यू फाइंड आउट करनी है और आपको एक हिंट गिवन है कि ये जो एफ एक्स आपको दिखाई दे रहा है ये कंटिन्यूअस है। अगर ये कंटिन्यूअस है इसका मतलब ये हुआ कि ये जो फंक्शन है ये हर एक पॉइंट पे कंटिन्यूअस होगा, है ना। जितनी भी ये वैल्यूज गिवन है ये हर एक के ऊपर कंटिन्यूअस होगा। क्यों? क्योंकि ये जो टोटल ओवरऑल फंक्शन है ये अगर कंटिन्यूअस है तो ये हर एक पॉइंट पे भी कंटिन्यूअस है जो प्रोवाइडेड है। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ से इक्वेशंस बनाएँगे। और इक्वेशन हम कैसे बनाएँगे, इक्वेशन हम बनाएँगे लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट के इस्तेमाल से, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट हम कंसिडर करते हैं कॉर्नर पॉइंट्स पे, यानी कि जहाँ पे हम इक्वल का साइन यूज करते हैं। जैसे कि यहाँ पे 2 यहाँ पर भी है और 2 यहाँ पर भी है, यानी कि हम at x is equal to 2 पे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे भी इक्वल टू 10 है और यहाँ पे लेस देन यहाँ पे क्या है, एक्स की वैल्यू 10 है, तो जो 10 है वो दोनों जगह है, यानी कि हम क्या करेंगे at x is equal to 10 पे भी चेक करेंगे। तो ये दोनों जो हमारे पास केसेस होंगे, एक हमारा पॉइंट होगा जब x की वैल्यू 2 होगी और एक पॉइंट होगा जब हमारे x की वैल्यू 10 होगी। तो ये जो पॉइंट है इनके इस्तेमाल से हमारे पास एक इक्वेशन तो यहाँ से आएगी, दूसरी इक्वेशन यहाँ से आएगी, दोनों के इस्तेमाल से हमारे पास दो इक्वेशन आएँगी। फिर उनके ऊपर आप कोई भी अलजेब्रिक मेथड यूज कर सकते हैं और फाइंड आउट कर सकते हैं ए और बी की वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको सॉल्व करती हूँ, एक बार मैं इसको ऊपर कर लेती हूँ। तो आपको यहाँ पे आप लिख सकते हैं सबसे पहले कि given function is continuous, hence it will be continuous at every given point, every point which is provided, you can say that also, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम चेक करेंगे at x is equals to 2 पे, क्योंकि हमने पहले वही, अ, जो पॉइंट है उसकी मदद से एक इक्वेशन फॉर्म करनी है। तो यहाँ लिख देते हैं a function is continuous At x is equals to two if कब होगा x is equals to two पे कंटिन्यूस कोई भी फंक्शन तब होगा जब लेफ्ट हैंड लिमिट होगी राइट हैंड लिमिट के इक्वल और ये होगा हमारा एफ ऑफ टू के इक्वल। जब ये तीनों इक्वल आएंगे तभी कह सकते हैं कि at x is equals to two पे गिवन फंक्शन एफ एक्स क्या होगा हमारा कंटिन्यूस होगा। अब इसको एलेबरेट करके लिख देते हैं, ये हो जाएगा limit x approaches to two from left hand side f x is equal to limit x approaches to two from right hand side f x is equals to f of two. तो ये मेनली आपको शो करना है और यहाँ से आपके पास एक इक्वेशन आ जाएगी, एक equation at x is equals to two से आ जाएगी और एक इक्वेशन आ जाएगी at x is equals to ten से। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, हम लेफ्ट हैंड लिमिट कंसिडर करते हैं और राइट हैंड लिमिट कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखती हूँ left hand limit at x approaches to two from left hand side और इस साइड मैं लिखती हूँ right hand limit at x approaches to two, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा limit x approaches to two from left hand side f x. अब ये हो जाएगा limit h approaches to zero, इसको हम लिख सकते हैं टू और हम क्या जा रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड से जा रहे हैं तो माइनस और यहाँ पे आ जाएगा एच। अब हम क्या करेंगे, जब हम लेफ्ट हैंड साइड से आ रहे हैं हम देखेंगे हमारे फंक्शन के अंदर जो हमारे पास एक्स की वैल्यू है जब वो क्या है लेस देन टू है, लेस देन जब टू है एक्स की वैल्यू उस समय आपके पास फंक्शन क्या है फाइव है, तो हम यहाँ पे फाइव लिख देंगे। तो ये हो जाएगा limit h approaches to zero five. अब ये जो फंक्शन है इसके अंदर हमें क्या करना था, जहाँ पर भी x आता उसकी जगह हमें टू माइनस में h put करना था, लेकिन फंक्शन सिर्फ और सिर्फ एक कांस्टेंट है, यानी कि वो क्या है, हमें पहले से एक बात तो आपको पता ही है फंक्शन क्या है, एक कांस्टेंट नंबर आ रहा है, कांस्टेंट यहाँ पे फंक्शन आ रहा है, इसका मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट तो हमारी कंटिन्यूस है ही, आप समझ चुके हैं, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें ये इक्वल भी प्रूव करना है कि ये दोनों इक्वल होने चाहिए, ठीक है। अगर ये क्या है दोनों अगर इक्वल होंगे और साथ ही में इसके इक्वल होगा तभी हम कह सकते हैं ना कि x is equals to two पे हमारा फंक्शन कंटिन्यूस होगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जहाँ पर भी x था वहाँ पे ये पुट करना था, x नहीं था तो जो बची हुई वैल्यू थी वो लिख दी। अब नेक्स्ट स्टेप के अंदर क्या करना है, ये जो वैल्यू आई है इसके अंदर जहाँ पर भी h दिखाई दे रहा है उसकी जगह जीरो पुट करेंगे, h है नहीं यहाँ पर तो सीधा यही लिख देंगे जो बचा, यानी कि वैल्यू कितनी आएगी फाइव आएगी। देयरफॉर लेफ्ट हैंड लिमिट हमारी फाइव आएगी। समझ में आ गया ये। अब इसी तरीके से राइट हैंड लिमिट को सॉल्व करते हैं, ये हो जाएगा limit x approaches to two from right hand side f x is equal to limit h approaches to zero और ये हो जाएगा आपके पास f और यहाँ पे हम लिख देंगे जो x है वो अप्रोच कर रहा है यहाँ पे टू को और कौन सी डायरेक्शन से, राइट हैंड साइड से, तो लगा देंगे प्लस और यहाँ पे हम h को अप्रोच करवा रहे हैं जीरो को तो यहाँ पे प्लस में h। ये एक मैंने आपको वीडियो में बताया था कि किस तरीके से ये वैल्यू हम यहाँ पे h approaches to zero लेते हैं। अगर आपने वो देखा था तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है और ये वैसे आपके एनसीईआरटी बुक के अंदर दिया हुआ है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट स्टेप के अंदर क्या करेंगे, हम देखेंगे कि x जब हमारे जो है अप्रोच करेगा टू को तो उसकी राइट हैंड साइड से क्या लिमिट की वैल्यू आती है, यानी कि उस समय फंक्शन क्या आएगा। राइट हैंड साइड x के जब x की वैल्यू टू है उसके राइट हैंड साइड यानी कि x जब टू होगा उससे बड़ी वैल्यूज, ठीक है, यानी कि x की वैल्यू ग्रेटर देन टू होनी चाहिए। जब ऐसा होगा, जब x की वैल्यू ग्रेटर देन टू होगी उस समय फंक्शन आ रहा है ए एक्स प्लस में बी।
ठीक है, उस समय फंक्शन क्या आ रहा है, ए एक्स प्लस में बी आ रहा है, तो ये जो फंक्शन है इसके अंदर एक्स की जगह आपको टू प्लस में एच यहाँ पे वैल्यू पुट करनी है। तो ये हो जाएगा limit h approaches to zero और यहाँ पे आपके पास क्या आ जाएगा, हम डायरेक्टली पुट करेंगे तो ए इंटू में एक्स है, एक्स की जगह टू प्लस में एच लिख देंगे और प्लस में बी है। अब नेक्स्ट स्टेप में एच जहाँ पर है उसकी जगह जीरो पुट करेंगे तो ये रहा एच, तो ये हो जाएगा ए इंटू में टू प्लस में जीरो यानी कि टू प्लस में बी, तो ये हो जाएगा टू ए प्लस में बी, यानी आपके पास जो राइट हैंड लिमिट है उसकी वैल्यू कितनी आई है, टू ए प्लस में बी आई है। ठीक है, ये भी समझ में आ गया। तो अभी तक बेसिकली आपने इतना सॉल्व कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, अब आपको ये पता है कि जब आपकी क्या आपकी आपकी जब Continuity आप चेक करते हैं उस समय ये तीनों वैल्यूज इक्वल आती हैं। ठीक है, अब आपको क्या चाहिए, अब आपको चाहिए एक इक्वेशन। अब आपको इक्वेशन तो चाहे इन दोनों को इक्वल कर लो तब भी मिल जाएगी, चाहे इन दोनों को इक्वल कर लो तब भी मिल जाएगी, है ना। आप क्या करो, एक तरीके से Continuity के लिए चेक कर रहे हो, तो हम क्या करते हैं, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट को कर लेते हैं इक्वल। ठीक है, तो आप यहाँ लिख सकते हैं since left hand limit should equal to right hand limit because we are going to talk about continuity. जब आप बात कर रहे हैं Continuity के, उस समय लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट इक्वल होती है, तो आप सीधा इन दोनों को इक्वल कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा five is equal to two A plus में बी, या फिर आप इसको ऐसे लिख सकते हैं टू ए प्लस में बी, तो ये आपके पास इक्वल टू फाइव है और ये आपकी इक्वेशन नंबर वन बन गई है। तो आप देख सकते हो जब आपने at x is equals to two लिया उस समय आपके पास एक इक्वेशन आई टू ए प्लस में b is equals to five. अब हम इसी इक्वेशन की मदद से यहाँ पे ए और दो, जो बी हम दोनों की वैल्यूज़ को फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं। हालाँकि आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, ए को बी की टर्म में लिख सकते हो, बी को ए की टर्म में लिख सकते हो, लेकिन आपको कोई भी इक्वेशन सॉल्व करनी है तो आपको एटलीस्ट दो वैल्यूज़ तो मतलब दो इक्वेशंस तो चाहिए ही, है ना। तभी आप दो वैल्यूज़ आपको यहाँ पे जो दिखाई दे रही है उनकी वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे दो अलग अलग वैल्यूज़ हैं, दो एक तरीके से दो अलग अलग वेरिएबल के रूप में अलग अलग आपको गिवन है। तो दो गिवन है तो दो जो आपके पास इक्वेशन है मिनिमम होनी चाहिए। तो एक और इक्वेशन हम लाएँगे जब हमारा at x is equal to ten होगा, उससे में भी हम क्या कर सकते हैं, इसी तरीके से एक और इक्वेशन फाइंड करेंगे, फिर आपके पास इक्वेशन का पेयर बन जाएगा, उसके बाद ए और बी की वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे। तो नेक्स्ट पेज पे मैं क्या करती हूँ, at x is equal to ten पे लिखती हूँ, जब तक आप सॉल्व करो मैं करके लिखती हूँ और आपको उसको चेक करना है। ओके, तो नेक्स्ट पेज पे मैंने यहाँ पे लिख दिया है at x is equals to ten के लिए हमारा function continuous at x is equals to ten पे तभी होगा जब left hand limit right hand limit के इक्वल आती है और ये एफ ऑफ हमारी जो टेन है उसके इक्वल आएगा। इसको हम इस तरीके से एलोबरेट करके लिख सकते हैं, तो आपने वो लिख दिया होगा, मुझे पक्का पता है। अब यहाँ पे हम लेफ्ट हैंड लिमिट कंसिडर करेंगे जब एक्स अप्रोच करेगा टेन को, और यहाँ पे राइट हैंड लिमिट कंसिडर करेंगे जब हमारा एक्स जो है वो टेन को अप्रोच करेगा। ठीक है, तो जब आप क्या करते हो, जब आप आते हो लेफ्ट हैंड साइड से, जब हमारे एक्स की वैल्यू टेन है उससे लेफ्ट हैंड साइड यानी कि उससे छोटी वैल्यूज़, मतलब जब एक्स की वैल्यू लेस देन टेन होगी उस समय फंक्शन आपके पास ए एक्स प्लस में बी है, आपने यहाँ तक कर लिया होगा, तो फंक्शन के अंदर एक्स की जगह आपको टेन माइनस में एच पुट करना है, जो हमने यहाँ पे कर दिया। नेक्स्ट स्टेप में एच की जगह जीरो पुट करेंगे तो एच की जगह जीरो पुट करेंगे तो टेन माइनस में जीरो टेन हो जाएगा, तो टेन ए प्लस में बी हमारी लेफ्ट हैंड लिमिट आ जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे हमारी लेफ्ट हैंड लिमिट आ गई। इसी तरीके से राइट हैंड लिमिट हमने की है, इस तरीके से आप लिख सकते हैं इसको, मुझे पता है। जब आप राइट हैंड साइड से आते हो, यानी कि जब x की वैल्यू क्या होगी, ग्रेटर देन टेन होगी, उस समय फंक्शन की वैल्यू ट्वेंटी वन है। ये जो फंक्शन है इसके अंदर जहाँ पर x था उसकी जगह टेन प्लस में h लिखना था, x है नहीं तो ऐसे ही लिख दिया। अब ये जो फंक्शन आया है, ये जो वैल्यू आई है इसके अंदर x की जगह, सॉरी जो h है उसकी जगह जीरो पुट करना है। अब यहाँ पे h है नहीं तो यही रहेगा, यानी कि ट्वेंटी वन। तो जो राइट हैंड लिमिट है वो ट्वेंटी वन आई है। अब आपको पता है कि जो हमें गिवन है वो फंक्शन आपको बोला है कंटिन्यूस होगा, यानी हर एक एक पॉइंट पे कंटिन्यूस है, तो एट जब हमारे x की वैल्यू टेन होगी उस समय भी कंटिन्यूस होगा। तो हमने कर दिया लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट उस समय इक्वल होंगी, तो दोनों को इक्वल कर दिया, तो यहाँ से सेकंड इक्वेशन आ गई है। अब आपके पास फर्स्ट इक्वेशन आई थी टू ए प्लस में b is equals to five, ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन आई थी। सेकंड इक्वेशन यहाँ से आई टेन ए प्लस में b is equals to twenty one. अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप कोई भी मेथड यूज़ कर सकते हैं, अलजेब्रिक मेथड, सब्सटीट्यूशन कर लो, एलिमिनेशन कर लो, कोई कर लो, लेकिन यहाँ पे ए और बी की वैल्यू फाइंड आउट कर दो, ठीक है। तो एलिमिनेशन कर लेते हैं, तो उसके अंदर हम क्या करते हैं, एक जो वेरिएबल है उसको एलिमिनेट करेंगे, ठीक है जी। तो ये एलिमिनेट हो जाएगा बी यहाँ पे, तो टू ए माइनस में टेन ए आपके पास माइनस एट ए हो जाएगा, और ये फाइव माइनस में ट्वेंटी वन आपके पास हो जाएगा, ये minus sixteen minus minus cancel, a की वैल्यू आएगी सिक्सटीन अपॉन एट यानी कि टू। तो आपके पास ए की वैल्यू कितनी आई है, टू आई है। अब हम क्या करेंगे, जो ए की वैल्यू आई है ना, इसको फर्स्ट या सेकंड इक्वेशन में से किसी में भी पुट कर दो और आपके पास बी की वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ लिख देते हैं putting a is equals to two in equation number one के अंदर पुट कर देते हैं, तो आपके पास हो जाएगा टू इंटू में टू प्लस में b is equals to five, ये हो जाएगा b is equals to five, ये हो जाएगा माइनस में टू टू हो जाएगा फोर, यानी कि बी की वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगी। तो आपके पास ए की वैल्यू टू आ गई, बी की वैल्यू वन आ गई, तो यहाँ लिख देते हैं hence a is equals to two and b is equals to one one, ठीक है। तो आपने यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर थर्टी है उसको सॉल्व कर दिया है। नेक्स्ट पेज पे हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, उसको सॉल्व करते हैं। अच्छा जी, तो नेक्स्ट पेज पे मैंने क्वेश्चन नंबर थर्टी वन लिख दिया है। Show that the function defined by, ये जो आपको फंक्शन गिवन है f x is equals to cos x square is a continuous function. आपको ये शो करना है कि जो गिवन आपको एफ एक्स है वो क्या है, कंटिन्यूस फंक्शन है, ठीक है। तो इसका आंसर देखते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको एफ एक्स गिवन है, तो मैं यहाँ लिख देती हूँ f x is equals to cos x का स्क्वायर यहाँ पे आपको गिवन है। अब आपको पता है कि ये जो आपको यहाँ पे दो अलग अलग फंक्शन दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे आपको एक तो कॉस एक्स दिखाई दे रहा है, दूसरा आपको एक्स स्क्वायर दिखाई दे रहा है, ठीक है जी। तो यहाँ पे आपको दो फंक्शन दिखाई दे रहे हैं, एक आपको कॉस एक्स दिखाई दे रहा है, दूसरा एक्स स्क्वायर दिखाई दे रहा है। ये जो अलग अलग फंक्शन है कॉस एक्स और एक्स स्क्वायर, इनसे मिलकर एक ये नया फंक्शन कॉस एक्स स्क्वायर बना हुआ है ना। तो आप क्या करते हो, जो ऐसे फंक्शन होते हैं वो जो दो या फिर दो से ज़्यादा फंक्शन से मिलकर बने होते हैं, हम उन्हें क्या कहते हैं, कंपोजिट फंक्शन कहते हैं। यानी कि दो अलग अलग फंक्शन थे, इनको मिलाया और यहाँ से एक और नया फंक्शन आया, उनको क्या किया, इनको कंपोज किया और एक नया फंक्शन आया, इसलिए हम इसको कंपोजिट फंक्शन कहते हैं, ठीक है।
ये जो कंपोजिट फंक्शन का कॉन्सेप्ट है ये आपका Exercise 5.2 के अंदर ही आने वाला है। तो ये धीरे धीरे करके आपकी 5.1 के अंदर कहीं ना कहीं आपको हिंट देना शुरू हो जाते हैं कि कि नई चीज़ आने वाली है भाई अगली एक्सरसाइज के अंदर, ठीक है। कहीं भी, भी किसी भी एक्सरसाइज को देखोगे ना एनसीईआरटी के अंदर, लगभग जो लास्ट के क्वेश्चन होते हैं ना, तो वो आपको उसी तरीके के मिलेंगे जो हमारे रिलेट करेंगे अगली एक्सरसाइज को, ताकि उससे रिलेटेड आप अगली एक्सरसाइज को शुरू कर सको, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एफ एक्स गिवन है, यहाँ पे एक तो आपको यहाँ पे आपको कॉस एक्स दिख रहा है और हम आपको यहाँ पे एक्स स्क्वायर दिख रहा है। हम मान लेते हैं जो कॉस एक्स है वो जी एक्स है और जो हमारा एक्स स्क्वायर है हम उसको एच एक्स मान लेते हैं, ठीक है। हमने इनको अलग अलग फंक्शन मान लिया है। तो एक बार यहाँ लिख देती हूँ, let g x is equals to cosine x and h x is equals to x square, ठीक है। इनको मान लिया। अब हम क्या करते हैं, इनका जो कंपोजिशन बनेगा, क्या बनेगा इनका जो कंपोजिशन बनेगा, जिसे हम क्या कह सकते हैं, जी ओ एच कह सकते हैं, जी ओ एच इस तरीके से कह सकते हैं, जी ओ एच एक्स कह सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये आपका जो चैप्टर नंबर वन था ना, RELATION AND FUNCTION, इसके अंदर आपने कंपोजिशन सीखा था, गॉफ किस तरीके से बनाते हैं, कंपोजिशन ऑफ फंक्शन आपने सीखा था। अगर आपने वो मतलब चैप्टर के अंदर से CBSE वालों को किसी किसी के शायद वो हट चुका है अब, तो उन्होंने नहीं किया होगा ये, तो कंपोजिशन किया था हमने, ठीक है जी। तो जो बाकी जिनके आने वाला है बोर्ड के अंदर कंपोजिशन फंक्शन, उनको समझ में आ जाएगा। और जो CBSE वाले हैं जिनके सिलेबस से हट चुका है, जिन्होंने नहीं पढ़ा, उनको मैं बता देती हूँ। जी ओ एच का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे जी एक तो आपको दिखाई दे रहा है वो यहाँ से है, और एक आपको एच दिखाई दे रहा है वो यहाँ से। हम क्या कर रहे हैं, इन दोनों को मिला रहे हैं, इनसे एक नया फंक्शन बना रहे हैं। तो आपको यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, जी दिखाई दे रहा है। ओ के बाद जो भी होगा ओ की जगह लगा दो ब्रैकेट, ठीक है। फिर क्या बचा, एच एक्स बचा, एच एक्स को हम बंद कर देंगे ब्रैकेट के अंदर, ठीक है। समझ में आ गया। अब हम क्या करेंगे, एच एक्स की वैल्यू को देखेंगे, एच एक्स की वैल्यू क्या थी, एक्स स्क्वायर थी, तो इसको लिख सकते हैं जी, और यहाँ पे एच एक्स की जगह एच स्क्वायर एक्स स्क्वायर लिख सकते हो। अब ये जी ऑफ एक्स था हमारा कॉस एक्स, तो जी ऑफ एक्स स्क्वायर क्या बनेगा, जो जी ऑफ यहाँ पे एक्स स्क्वायर को हमें चेंज करना है ना, देखो अगर यहाँ पे आपको गिवन है g x is equals to cos x, अब यहाँ पे जब एक्स था तब यहाँ पे एक्स था, जब यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तब यहाँ पे एक्स स्क्वायर होगा, यानी कि जी ऑफ एक्स स्क्वायर क्या बनेगा, ये बनेगा कॉस एक्स स्क्वायर। समझ में आ गया। आपने क्या किया, आपने जी और एच के इस्तेमाल से एक ये नया फंक्शन बनाया। अब ये जो फंक्शन है ये किसके इक्वल चल रहा है, therefore g O h of x, ये जो हमारा है ये इसके इक्वल कॉस ऑफ एक्स का स्क्वायर चल रहा है, ठीक है जी। आप ये देख सकते हैं कि यही आपका क्या था, यही आपका एफ एक्स था, ये जो आपको गिवन था फंक्शन यही आपका ये है। तो ये जो आपके पास दिखाई दे रहा है जी ऑफ, इस तरीके से दिखाई दे रहा है जी ऑफ एच एक्स जो दिखाई दे रहा है, आप इसको सीधा जी ऑफ एच भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, आप देख सकते हो ये जो आपके पास आया है इसको, जिसको आप जी ओ एच भी कह सकते हैं, ये किसके इक्वल है, ये आपके एफ एक्स के इक्वल है। इसका मतलब ये हुआ कि जो एफ एक्स है आप इसको क्या लिख सकते हैं, जी ओ एच भी लिख सकते हैं। तो मेनली अगर आप ये शो कर देते हैं कि आपका जी ओ एच हमारा क्या है, ये आपका कंटिन्यूस है, इसका मतलब एफ एक्स भी क्या है, कंटिन्यूस है। जो अलजेब्रा ऑफ कंटिन्यूस फंक्शन होता है वो इस्तेमाल करेंगे और वो क्या कहता है, वो ये कहता है कि अगर कोई भी दो हमारे पास कंटिन्यूस फंक्शन है और आप उनका क्या करते हो, कॉम्बिनेशन करते हो, उनका कंपोजिशन करते हो, तो वो भी क्या आएगा, कंटिन्यूस आएगा, ठीक है। तो आप यहाँ लिख सकते हैं here g x is equals to cos x is continuous. आपका जो जी एक्स है जिसको आपने कोस एक्स के इक्वल माना है, यानी कि जो आपका कॉस एक्स है वही आपने जी एक्स माना है, वो कंटिन्यूअस है। और जो आपका एच एक्स है जिसे आपने एच एक्स माना है, जो आपका एक्स स्क्वायर है, ये पॉलिनोमियल फंक्शन है, इसलिए ये भी कंटिन्यूअस है। और ये वाला आपका trigonometric identity, uh, sorry trigonometric function था, इस वजह से कंटिन्यूअस था। And h x is equals to x square is continuous as it is polynomial, ठीक है, ये पॉलिनोमियल इस वजह से कंटिन्यूअस है। अब आपको ये पता है कि कोई भी दो फंक्शन है एफ एक्स और एच एक्स, मान लो अगर दोनों कंटिन्यूअस है, इसका मतलब ये हुआ कि आपके जो कंपोजिशन होगा एफ और एच का वो कंटिन्यूअस होगा। यहाँ पे हम क्या करेंगे, जी और एच कंटिन्यूअस हमारे पास है, जी भी हमारा जो फंक्शन है जी एक्स वो भी कंटिन्यूअस है, एच एक्स भी कंटिन्यूअस है, यानी कि जी ओ एच जो आपका बनेगा वो भी क्या होगा, कंटिन्यूअस होगा। तो आप यहाँ लिख सकते हैं, यहाँ पे सीधा ऐसे लिख देते हैं, we know that if two functions g x and h x, जो आपने माने ना वही लिखने, यहाँ पे आपने कुछ और माना होता तो वो यहाँ लिखते, यहाँ पे आपने कुछ और माना होता तो यहाँ लिखते, ठीक है। हमने माना g x and h x, if two functions g x and h x both are continuous then their composition, इनका कंपोजिशन क्या होगा, इनका कंपोजिशन जी ओ एच इस तरीके से लिख सकते हैं, इसको सीधा जी ओ एच भी लिख सकते हैं। Therefore G O H of x क्या होगा, कंटिन्यूअस होगा, is continuous, hence G O H x is equals to f x, that is our cos x square is continuous, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर जो 31 है ये बहुत ही इजीली सॉल्व हो गया है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो नेक्स्ट पेज पर हम क्वेश्चन नंबर जो 32 है उसको सॉल्व करते हैं। तो मैंने अभी जस्ट चेक किया क्वेश्चन नंबर 32 और जो क्वेश्चन नंबर 33 है वो सेम टू सेम आपके क्वेश्चन नंबर 31 जैसे हैं। अब तो आपकी पूरी एक्सरसाइज कंप्लीट होने वाली है, तो आपको थोड़ी सी मेहनत और करनी पड़ेगी। ये दोनों क्वेश्चन आपको खुद सॉल्व करने हैं, मैं हिंट दे देती हूँ। क्वेश्चन नंबर 32 के अंदर आपका जी एक्स जो होगा वो मॉड ऑफ एक्स होगा, और आप हमेशा ये याद रखना जो मॉड्यूलस फंक्शन होते हैं, जो आपके मॉड्यूलस फंक्शन होते हैं वो क्या होते हैं, कंटिन्यूअस होते हैं। तो यहाँ पे जो मॉड ऑफ एक्स होंगे वो क्या होंगे, कंटिन्यूअस होंगे। तो क्वेश्चन नंबर 32 के अंदर आप जी एक्स मान लेना मॉड ऑफ एक्स को और एच एक्स मान लेना कॉस ऑफ एक्स को, ठीक है। तो ये जो आपके पास है ये आपका मॉड्यूलस फंक्शन है तो ये कंटिन्यूअस होगा। कॉस एक्स आपका ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है तो ये भी कंटिन्यूअस होगा, यानी कि आपका यहाँ पे जो जी ओ एच आपका एक्स बनेगा ये एफ एक्स के इक्वल आएगा, यानी जो आपको क्वेश्चन के अंदर गिवन फंक्शन है उसके इक्वल ये आएगा। और आप शो कर सकते हो कि दोनों कंटिन्यूस फंक्शन है तो इनका जो कंपोजिशन बनेगा वो कंटिन्यूस होगा, यानी गिवन एफ एक्स आपका कंटिन्यूस है। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर 33 के अंदर जी एक्स मान लेना साइन एक्स को ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, कंटिन्यूस होगा। एच एक्स मान लेना मॉड ऑफ एक्स को मॉड्यूलस फंक्शन है, कंटिन्यूस होगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी जी ओ एच आपका जो बनेगा, यहाँ पे जी ओ एच एक्स जो आपका बनेगा ये एफ एक्स के इक्वल होगा, तो ये भी आपका कंटिन्यूस हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि दोनों कंटिन्यूस फंक्शन है, कॉम्बिनेशन जो उनका उनका कंपोजिशन होगा वो क्या बनेगा, कंटिन्यूस फंक्शन ही बनेगा। तो हिंट दे दिए, ज़रूर करना। अगर कहीं पे भी आपको थोड़ी सी भी डिफिकल्टी आती है आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बता सकते हैं, मैं आपका पूरा पूरी कोशिश करूँगी अपनी कि आपका जो डाउट है वो क्लियर हो सके, ठीक है। तो
अच्छा जी, तो हमने क्वेश्चन नंबर 33 तक यहाँ पे सॉल्व कर लिया है। इनमें से दो क्वेश्चन आपको खुद करने हैं, आई होप आप ज़रूर करेंगे। अब क्वेश्चन नंबर 34 देखते हैं। Find all points of discontinuity of f defined by f x is equals to mod of x minus mod of x plus में 1। यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो आपको एफ एक्स गिवन है यहाँ पे आपको इसके सारे के सारे जो डिसकंटिन्यूटी के पॉइंट है वो फाइंड आउट करने हैं। तो अभी तक आपने क्या किया था, आपको एक तरीके से इंटरवल ऑलरेडी प्रोवाइडेड थी कि ये हाँ यहाँ से लेकर के यहाँ तक एक्स की वैल्यू होगी तब बताओ कोई डिसकंटिन्यूटी है, यहाँ से लेकर यहाँ तक एक्स की वैल्यू है। आपको एक्स की प्रोवाइडेड वैल्यू थी कि एक्स जब हमारा 2 होगा उस समय डिसकंटिन्यूअस है या कंटिन्यूअस है। लेकिन अब की बार आपको सिर्फ और सिर्फ एक फंक्शन गिवन है और आप इसको डिसकंटिन्यूटी के पॉइंट फाइंड आउट करोगे। अब वो कैसे किया जाए, तो उसके लिए हम फाइंड करते हैं क्रिटिकल पॉइंट्स। तो क्रिटिकल पॉइंट्स का मतलब क्या होता है कि वो पॉइंट्स जिनके ऊपर हम इंटरवल को फाइंड आउट करेंगे कि हमारा फंक्शन कंटिन्यूअस है या फिर डिसकंटिन्यूअस है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो एफ एक्स गिवन है, एक आपको यहाँ पे वैल्यू दिखाई दे रही है मॉड ऑफ एक्स, दूसरी दिखाई दे रही है मॉड ऑफ एक्स प्लस में 1। तो एक बार हम क्या करेंगे, मॉड ऑफ एक्स को करेंगे इक्वल टू 0। हमें क्या करना है, यहाँ पे जितने भी अलग अलग टर्म है ना, हम उनके लिए एक्स की वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे एक एक्स की वैल्यू आएगी 0 और दूसरी एक्स की वैल्यू आएगी माइनस वन। तो यहाँ से दो इंटरवल आ गई हैं। एक इंटरवल हम क्या लेंगे, जब एक्स की वैल्यू जो है वो लेस देन या फिर इक्वल टू माइनस वन है, और एक वैल्यू हम लेंगे माइनस वन से बड़ी होगी और 0 से छोटी होगी एक्स की वैल्यू, और एक लेंगे जब एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन और इक्वल टू 0 होगी। तो यहाँ से आप देख सकते हो इंटरवल यहाँ पे 3 आ गई हैं। तो इन इंटरवल के अकॉर्डिंग हम चेक करेंगे discontinuity of the given function. तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने गिवन फंक्शन एफ एक्स को लिख दिया है एक्स के इंटरवल के अकॉर्डिंग। यहाँ पे हमने एक्स की वैल्यूज़ को अरेंज किया है, तीन अलग अलग इंटरवल आई थी, तो यहाँ पे एक्स की वैल्यूज़ भी अकॉर्डिंग टू इंटरवल अरेंज हो गई है। अब आपको क्या करना है, जैसे पिछले क्वेश्चंस के अंदर हमने Continuity चेक की थी, सेम वैसे ही लिमिट को कंसिडर करना है। जो कॉर्नर पॉइंट है उन पे लिमिट कंसिडर होगी और वहाँ पे left hand limit, right hand limit और एट अ पर्टिकुलर पॉइंट हम चेक करेंगे Continuity. तो तीनों के लिए आपको Continuity चेक करनी है। जब आप ऐसा करोगे, जब आप देखोगे कि जो फंक्शन है वो कंटिन्यूअस है हर एक पॉइंट पे, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे कोई भी एक ऐसा पॉइंट नहीं है जिस पे गिवन फंक्शन डिसकंटिन्यूअस हो, यानी कि यहाँ पे कोई भी जो डिसकंटिन्यूटी का पॉइंट है वो नहीं है, ठीक है। Therefore there is no point of discontinuity in the given function f x. तो इसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे लिख देंगे therefore f is continuous for all values of x which belong to real number, यानी कि हर एक रियल नंबर पे हमारा गिवन फंक्शन क्या होगा, कंटिन्यूअस होगा। तो आज हमारी Exercise 5.1 पूरी कंप्लीट हो गई है। नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।